अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे BPSC TRE में बीएड अभ्यर्थियों को शामिल होने को लेकर के एक याचिका पटना हाईकोर्ट में दी गई थी और उसके संदर्भ में क्या कुछ एक निष्कर्ष निकल करके आया है उसके बारे में। साथ में जब हम छत्तीसगढ़ की बात करते हैं, एक वीडियो हमने एक दिन पहले बनाया था और उसमें हमने कहा था कि छत्तीसगढ़ में जो है, जो बीएड अभ्यर्थी हैं उनकी कहीं ना कहीं ऐसे में एक जीत हुई है, उन्हें नियुक्ति पत्र दिया गया है उसके बारे में, और यहाँ पर पटना हाईकोर्ट में क्या कुछ हुआ बीएड अभ्यर्थियों के साथ में उसके बारे में, दोनों चीज़ों को लेकर के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे। आप अंत तक बने रहेंगे तो सारी चीज़ें आपको समझ में अच्छी तरीके से आएंगी। यहाँ पर जैसा कि छत्तीसगढ़ की जब हम बात करते हैं तो 11 अगस्त 2023 को माननीय सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया BED VS BTC का जो मामला लंबित चल रहा था। उसके बाद जब हम 21 अगस्त 2023 की बात करते हैं तो छत्तीसगढ़ में भी जो काउंसलिंग हो रही थी उस प्रक्रिया पर लगभग 12,000 पदों की थी, उनमें प्राइमरी की भर्ती लगभग साढ़े छः हज़ार के आसपास थे पद। उनमें क्या हुआ कि आपका जो लंबित प्रक्रिया जो एक माननीय सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया, उसके बाद 21 अगस्त 2023 को छत्तीसगढ़ में भी वहां पर रोक लग गई कि इनकी काउंसलिंग यानी बीएड अभ्यर्थियों की काउंसलिंग नहीं होगी। उसके बाद जब हम बात करते हैं 28 अगस्त 2023 की, लगभग एक महीना पहले आज के, तो उसमें क्या हुआ कि काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल किया गया किसे, जब हम बात करते हैं बीएड अभ्यर्थी, वो भी छत्तीसगढ़ में। और ऐसे में जब हम उनकी नियुक्ति पत्र को लेकर के बात करें तो उसमें ये बात अभी मेंशन है, उनमें जो माननीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो चीज़ मेंशन है। ये चीज़ कहा गया कि जो आपकी नियुक्ति है वो अस्थायी है, मतलब कहने का ये है कि भविष्य में उन्हें उस पद से हटाया जा सकता है, भले वहां पर अभी बीएड अभ्यर्थी शामिल हो गए हैं। दूसरी चीज, अब यहां पर पटना हाईकोर्ट की बात कर लेते हैं, उसी को आधार मान करके छत्तीसगढ़ में जो हुआ, जो बीएड अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया गया काउंसलिंग के बाद, उसी को आधार मान करके एक बार फिर से याचिका दी गई थी कि वहां पर अगर उन्हें शामिल किया गया है तो हमें भी, चूंकि नोटिफिकेशन आ चुका है, आ चुका था, पेपर हो चुका है, केवल रिजल्ट आना बाकी है, तो हमें बीएड अभ्यर्थियों को बीपीएससी में शामिल करना चाहिए। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इसी को लेकर के ये तीन पेज का आपका जो है वो नोटिस यहाँ पर दिया हुआ है। बाईस नौ दो हज़ार तेईस को लेकर के बात करें, आप पूरी चीज़ यहाँ पर पढ़ पा रहे होंगे। एक जो इसका जिस्ट है, जो सार है, वो हम आपको ऐसे में बताए दे रहे हैं, ठीक है। अब हुआ ये कि ये कहा गया कि भाई हमें भी मौका दिया जाए, तो जब हम पटना हाई कोर्ट की बात करते हैं तो उसने यहाँ पर जो एक निष्कर्ष दिया वो ये था, जब उसने कहा कि चूंकि बिहार का जो मामला था वो ऑलरेडी माननीय सुप्रीम कोर्ट की जब बात की जाए तो वहां पर था, ठीक है। माननीय सुप्रीम कोर्ट में जो चीज़ें थी वो चल रही थी बिहार को लेकर के भी। तीन सदस्यीय जो जजों की बेंच थी उसने भी फैसला दिया कि अब जब हम बात करते हैं बीपीएससी में बीएड स्टूडेंट्स के भविष्य को लेकर के, तो वो उसमें शामिल प्राइमरी में नहीं होंगे, ठीक है। तो ऐसे में, और दूसरी चीज, जब जो छत्तीसगढ़ में नियुक्तियां हुई हैं वो अस्थायी नियुक्तियां हैं, तो ऐसे में आपको बिहार में जो बीपीएससी का एग्जाम है, बिहार टीचर एग्जाम है, उसमें आपको मौका नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट की तीन जजों की बेंच ऑलरेडी इस पर जो है फैसला सुना चुकी है, तो इस पर आगे कोई भी विचार जो है वह नहीं किया जाएगा। तो आप तरफ, आप एक तरफ ये कह सकते हैं कि बीएड अभ्यर्थी छत्तीसगढ़ में शामिल जरूर हुए हैं, लेकिन उनका भविष्य जो है वो कहीं ना कहीं खतरे में है। आप ये ध्यान रखिए, मतलब प्राइमरी में, प्राइमरी को लेकर के बात करें, क्योंकि वहां पर वो नियुक्ति अस्थायी है, और दूसरी तरफ यहाँ पर एक बार फिर से बीएड जो अभ्यर्थी उन्हें झटका लगा है जब हम पटना हाई कोर्ट की बात करते हैं।
वीडियो को अपने दोस्तों सहपाठियों के साथ में भी शेयर जरूर करिएगा। कोई और सवाल है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा जरूर। शुक्रिया आप सभी का।